दोस्तों, लीवर हमारे शरीर का एक प्रमुख अंग है। यह हमारे शरीर में भोजन पचाने से लेकर पित्त बनाने तक का काम करता है। लीवर शरीर को संक्रमण से लड़ने, रक्त शर्करा या ब्लड शुगर को नियंत्रित रखने, शरीर से विषैले पदार्थों को निकालने, फैट को कम करने तथा प्रोटीन बनाने में अहम भूमिका अदा करते हैं। अत्यधिक मात्रा में खाने, शराब पीने एवं अनुचित मात्रा में फैट युक्त भोजन करने से फैटी लीवर जैसे रोग होने की संभावना रहती है। आप घर पर ही फैटी लीवर का इलाज कर सकते हैं। कुछ लोग सोचते हैं फैटी लीवर केवल शराब या अन्य मादक चीजों के सेवन करने से ही होता है और फैटी लीवर का इलाज घर में करना संभव नहीं है। सबसे पहले तो यह जान लें कि फैटी लीवर की बीमारी शराब के साथ-साथ मोटापे और खाने की अनुचित आदतों वाले लोगों में भी यह हो सकता है। दूसरी बात यह जान लें कि फैटी लीवर का उपचार आप घर पर भी कर सकते हैं। फैटी लीवर का इलाज करने के लिए घरेलू नुस्खे बहुत काम आते हैं। इससे कुछ हद तक फैटी लीवर के नुकसान से लीवर को कुछ हद तक बचाया जा सकता है। सबसे पहले जानते हैं फैटी लीवर क्या है। लीवर की कोशिकाओं में अधिक मात्रा में फैट जमा हो जाता है। लीवर में वसा की कुछ मात्रा का होना तो सामान्य बात है, लेकिन फैटी लीवर बीमारी व्यक्ति को तब होती है जब वसा की मात्रा लीवर के भार से 10% अधिक हो जाती है। ऐसी स्थिति में लीवर सामान्य रूप से कार्य करने में असमर्थ हो जाता है तथा अनेक लक्षणों को उत्पन्न करता है। इसके बाद फैटी लीवर का इलाज कराने की जरूरत पड़ती है। सामान्यतः इसके लक्षण देर में दिखने को मिलते हैं, लेकिन लंबे समय तक लीवर में अधिक वसा का जमा होना नुकसानदायक बन जाता है। आमतौर पर 40 से 60 वर्ष की आयु में यह देखने को मिलता है। आयुर्वेद में लीवर का संबंध पित्त से बताया गया है, यानी पित्त के दूषित होने पर लीवर रोगग्रस्त हो जाता है एवं भली भांति अपना कार्य नहीं कर पाता। दूषित पित्त ही फैटी लीवर जैसे रोगों को जन्म देता है। अनुचित खान पान से लीवर में विषाक्त तत्व जमा होने लगते हैं, जिस कारण लीवर को सामान्य से अधिक कार्य करना पड़ता है, जिसके कारण लीवर में सूजन आ जाती है, जिससे फैटी लीवर का उपचार कराने की जरूरत पड़ जाती है। फैटी लीवर दो प्रकार के होते हैं। अल्कोहलिक फैटी लीवर डिजीज शराब का अत्यधिक सेवन करने वालों में होता है। अल्कोहल का अधिक सेवन लीवर पर फैट जमा होने का एक कारण है। शराब का ज्यादा सेवन करने से लीवर में सूजन आ सकती है तथा लीवर क्षतिग्रस्त हो सकता है। दूसरा, non alcoholic fatty liver disease उच्च वसा युक्त भोजन एवं अनुचित जीवन शैली के कारण व्यक्ति में मोटापे एवं डायबिटीज की समस्या होने लगती है, जो कि फैटी लीवर होने में बड़े कारण है। शराब न लेने पर भी इन स्थितियों में फैटी लीवर होने की पूरी संभावना है। फैटी लीवर होने के कारण अत्यधिक शराब पीना, अनुवांशिकता, मोटापा, फैटी फूड और मसालेदार खाने का सेवन, रक्त में वसा का स्तर ज्यादा होना, मधुमेह, एस्टेरॉयड, एस्प्रिन या टेट्रासिलिन जैसी दवाइयों का लंबे समय तक सेवन, पीने के पानी में क्लोरीन की अत्यधिक मात्रा, वायरल हेपेटाइटिस। अब जानते हैं फैटी लीवर होने के लक्षण। पेट के दाएं भाग में ऊपरी हिस्से में दर्द, वजन में गिरावट, कमजोरी महसूस करना, आंखों और त्वचा में पीलापन दिखाई देना, भोजन सही प्रकार से हजम नहीं होना जिसके कारण एसिडिटी का होना, पेट में सूजन होना। आइए जानते हैं फैटी लीवर के इलाज के दौरान खान पान और जीवन शैली में क्या बदलाव लाना चाहिए। ताजे फल एवं सब्जियों को अपने आहार में शामिल करें। अधिक फाइबर युक्त आहार का सेवन करें, जैसे फलियां और साबुत अनाज। अधिक नमक, ट्रांसफैट, रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स तथा सफेद चीनी का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दें। अल्कोहल या शराब का सेवन बिल्कुल न करें। भोजन में लहसुन को शामिल करें या फैट जमा होने से रोकता है। ग्रीन टी का सेवन करें। शोध के अनुसार लीवर में जमा फैट को कम करती है तथा लीवर के कार्यकलाप को सुधारती है। तले भुने एवं जंक फूड का सेवन सर्वथा त्याग दें। इन सब्जियों का प्रयोग ज्यादा करें, जैसे पालक, ब्रोकोली, करेला, लौकी, टिंडा, तोरी, गाजर, चुकंदर, प्याज, अदरक तथा अंकुरित अनाज खाएं। राजमा, सफेद चना, काली दाल इन सब का सेवन बहुत कम करना चाहिए तथा हरी मूंग दाल और मसूर दाल का सेवन करना चाहिए। मक्खन, मायोनीज, चिप्स, केक, पिज्जा, मिठाई, चीनी का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। नियमित रूप से प्राणायाम करें तथा सुबह टहलने जाएं। फैटी लीवर से राहत पाने के लिए आयुर्वेद के अनुसार कुछ घरेलू नुस्खे अपना सकते हैं, जो समय के साथ लीवर के सूजन को कम करके शारीरिक अवस्था को बेहतर बना सकते हैं। पहला, सूखे आंवला का चूर्ण। चार ग्राम सूखे आंवले का चूर्ण पानी के साथ दिन में तीन बार लेने से 20 से 25 दिनों में लीवर के रोगों में आराम मिलता है। आंवला में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी होता है, जो लीवर की कार्य प्रणाली को ठीक करता है। आंवला का सेवन करने से लीवर से हानिकारक विषाक्त तत्व निकल जाते हैं। इसके लिए रोजाना तीन से चार कच्चे आंवला का सेवन करें। फैटी लीवर के उपचार के लिए सूखे आंवला का इस्तेमाल इस तरह से करने पर जल्दी राहत मिलता है। छाछ का सेवन। दोपहर के भोजन में छाछ लें। इसमें हींग, नमक, जीरा और काली मिर्च मिलाकर पिएं। फैटी लीवर के आयुर्वेद इलाज के लिए छाछ का सेवन लाभदायक सिद्ध हो सकता है। ग्रीन टी। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। यह लीवर को सही तरीके से कार्य करने एवं लीवर फैट से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं। फैटी लीवर को ठीक करने के उपाय के रूप में ग्रीन टी का सेवन फायदेमंद साबित हो सकता है। नींबू और संतरे। विटामिन सी को अपने आहार में शामिल करें। बेहतर परिणाम के लिए खाली पेट नींबू एवं संतरे का जूस पिएं। करेला। करेले की सब्जी या जूस का सेवन करें। यह फैटी लीवर में बेहद लाभदायक है। आयुर्वेद के अनुसार फैटी लीवर के उपचार के लिए करेले का जूस फायदेमंद साबित हो सकता है। सिरका। Apple cider vinegar fatty liver में बहुत फायदेमंद होता है। यह लीवर में जमे फैट को कम करने में मदद करता है। जामुन।
200 से 300 ग्राम पके हुए जामुन हर रोज खाली पेट खाएं। यह फैटी लीवर का उपचार करने में बहुत ही फायदेमंद होता है। टमाटर। कच्चे टमाटर का सेवन फैटी लीवर को स्वस्थ करने में मदद करता है। अब तक आपको फैटी लीवर होने के कारण, फैटी लीवर के लक्षणों की जानकारी हो चुकी है, इसलिए फैटी लीवर के लक्षण नजर आने लगे तो बिना देर किए डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। इससे आप समय पर फैटी लीवर का उपचार करा पाएंगे और फिर से स्वस्थ हो पाएंगे। तो ये थे दोस्तों फैटी लीवर के लक्षण, कारण और घरेलू उपचार। तो दोस्तों कैसी लगी ये जानकारी आप हमें जरूर बताएं और अपने दोस्तों और संबंधियों के साथ इस वीडियो को शेयर अवश्य करें। इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।